The following is brought to you by paulakers.net.
Hey,
Hello everyone, मेरा नाम Paul Akers है और मैं संस्थापक और मालिक हूँ एक कंपनी जिसका नाम है FastCap. यह मैंने वाशिंगटन में उन्नीस सौ सत्तानवे में स्थापित की। तो थोड़ा मेरी बैकग्राउंड के बारे में इससे पहले कि मैं ये बातचीत शुरू करूँ, वैसे मेरी आज की बातचीत का विषय है काम को रोकना। मैं एक कैबिनेट मेकर था और जनरल ठेकेदार था। मैंने विशेष तौर पर डिज़ाइन फर्नीचर बनाया। मैंने बॉब टेलर के लिए काम किया। मैंने टेलर गिटार से जो पहले दो हज़ार गिटार बने उनको बनाया और मैं एक बहुत ही बेहतरीन उस्ताद से काम सीखा। इसके अलावा मैंने कैलिफोर्निया में बहुत से खूबसूरत घरों को निर्मित किया जो दुनिया के बेहतरीन घरों में से है। तो इस तरह से मेरा मेरा मैन्युफैक्चरिंग से काफ़ी गहरा रिश्ता है। परंतु उन्नीस सौ सत्तानवे में मेरी ज़िंदगी बदल गई जब मैं एक बहुत ही साधारण प्रोडक्ट, इसका नाम है फास्ट है। यह एक स्क्रू कपकर है जो कई तरह की लकड़ी से बनाया जाता है और यह किचन कैबिनेट में स्क्रू की वजह से हुए होल्स को ढकने के काम आता है। क्योंकि मैं एक कैबिनेट बनाने वाला था तो मैंने यह एक महान प्रोडक्ट डेवलप किया अपनी उसे समस्या का निवारण करने के लिए जो मुझे परेशान कर रही थी, और यह बाकी दुनिया को बहुत पसंद आया कि आज Fast Cap करीबन चालीस देश में तीन हज़ार डिस्ट्रीब्यूटर्स द्वारा बेचा जाता है और हजारों डॉलर्स का व्यवसाय है। कुल मिलाकर हमारे करीब आठ सौ प्रोडक्ट है और हम हर साल तीस नए प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं। तो इस तरह से हमारी यह संस्था बहुत ही डायनामिक संस्था है, परंतु यह विषय नहीं है जिसके बारे में मैं आज बात करने वाला हूं, परंतु मैं इस बारे में बात करने वाला हूं कि यह डायनामिक संस्था कैसे परिवर्तित हुई। हुआ कुछ ऐसा कि हमारी कंपनी को करीबन तीन साल हुए थे और मैं कुछ ऐसी समस्याओं का सामना कर रहा था जो मेरी कंपनी को बहुत उलझन में डाल रही थी और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं इसे कैसे ठीक करूं। और मैंने कुछ विशेषज्ञों को काम पर रखा और जब वह विशेषज्ञ मेरी कंपनी में आए, उन्होंने चारों तरफ देखा। मैंने उनसे पूछा, क्या आप मेरी इन्वेंटरी संबंधित समस्याओं को हल करने में मेरी मदद कर सकते हैं? क्या मेरे ये प्रबंधन संबंधित मुद्दों पर आप मेरी हेल्प कर सकते हैं? जब उन्होंने मेरे काम करने के तरीकों पर गौर किया तो मुझे एक बहुत ही कठिन संदेश दिया जिसने मुझे अंदर तक हिला दिया, क्योंकि यह वक्त था जब मैं बहुत सारे पैसे कमा रहा था। मैंने बिजनेस ऑफ द ईयर का पुरस्कार जीता था। सब लोग मेरी कंपनी में काम करना चाह रहे थे। सब कुछ इतना बेहतरीन था सिवाय इसके कि प्रबंधन के कुछ कठिन मुद्दों, जिसमें से एक था दुनिया भर के अलग अलग जगह से रॉ मटेरियल इंपोर्ट करना। उन्होंने मुझे ये संदेश दिया कि मुझे पता ही नहीं है कि मैं क्या कर रहा हूं। मैंने उनकी तरफ पलट कर देखा, वह जवान लड़के थे, मुझसे तो बहुत ही ज़्यादा जवान, और मैं जान रहा था कि उन्होंने मेरे जितने पैसे भी नहीं कमाए थे और उनके पास मेरे जैसा तजुर्बा भी नहीं था। उन्होंने बॉब टेलर के लिए काम नहीं किया था, उन्होंने दुनिया के कुछ बहुत ही खूबसूरत घरों को विस्थापित नहीं किया था, उन्होंने उन घरों का फर्नीचर नहीं बनाया था और वह एक विशेषज्ञ कारीगर भी नहीं थे, न ही उन्हें मैन्युफैक्चरिंग का विशेष अनुभव था, परंतु फिर भी उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता कि मैं क्या कर रहा हूँ।
और मैं खुद को एक विशेष निर्माता समझ रहा था तो उस कठिन संदेश को लेकर मेरे पास मौका था कि मैं उन्हें ऐसे ही खारिज कर देता जो उन्होंने कहा, या मैं थोड़ा झुककर जानने की कोशिश करता। और भगवान की कृपा से मैंने थोड़ा झुकना का इरादा किया, जानने की चेष्टा की और मैं उनसे पूछा कि मैं क्या गलत कर रहा हूं। तो उन्होंने मुझे बताया कि मुझे ये सीखने की जरूरत है जिसे टीपीएस या काइजन मतलब टोयोटा प्रोडक्शन सिस्टम एवं Lean Manufacturing के बारे में जानने की जरूरत है। मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था वह किस विषय पर बात कर रहे थे, क्योंकि यह मेरे लिए एकदम अनजान विषय था। मुझे सारी बात पूरी तरह से भले ही समझ में नहीं आई, परंतु मैंने उन दो जवान जापानी लड़कों को काम पर रखा जो टोयोटा कंसल्टेंट्स के लिए ट्रांसलेटर का काम करते थे। वह मेरी फैक्ट्री में आए और बहुत ही थोड़े वक्त मतलब एक हफ्ते में उन्होंने वह सारे काम करने के तरीके जिन्हें मैं एक विशेषज्ञ की तरह इम्प्लीमेंट किया था और जो करीबन 45 मिनट सेटअप टाइम के साथ थे को 5 मिनट के सेटअप टाइम में परिवर्तित कर दिया। अपने पुराने तरीकों की वजह से हम बहुत ढेर सारा सामान बना रहे थे क्योंकि उस मशीन को सेटअप करना यह एक मुश्किल प्रक्रिया थी और हमारा प्रयास था कि जब ये सेटअप हो ही गया है तो हम क्यों ना एक साथ ढेर सारा सामान बना ले, फिर हमें उसे ट्रांसपोर्ट करके सेल्फ तक ले जाना पड़ता और फिर उसको मैनेज करना पड़ता, उसे रोजाना साफ करो, एक बड़े स्टोर के लिए पैसे खर्च करो, सब कुछ बड़ा हो रहा था, एयर कंडीशनिंग, इंश्योरेंस, सब कुछ बड़ा होता जा रहा था क्योंकि मैं जरूर से ज़्यादा प्रोडक्ट बना रहा था। और उन्होंने कहा नहीं नहीं, आप केवल उतना ही बनाए जितना आपको चाहिए जब चाहिए। और मैं सोच रहा था ये तो पागलपन है, आप यह नहीं कर सकते। और फिर उन्होंने मुझे दिखलाया मैं ऐसा कर सकता हूँ यदि मैं अपना काम करने का तरीका सुधारूं। तब मैंने हर प्रक्रिया के बारे में अलग तरीके से सोचना शुरू किया और फिर हम कंपनी के एक दूसरे हिस्से में गए जहां पर हम लोग लेजर जेम बनाते हैं। ये लेजर लेवलिंग डिवाइस है और यहां भी उन्होंने वही प्रक्रिया अपनाई, 45 मिनट की प्रक्रिया जिसमें हम एक साथ सौ लेजर जेम बनाते थे और यह करीबन हर प्रोडक्ट को बनाने में हमें 45 मिनट लग रहे थे। एक हफ्ते में उन्होंने इसे 7 मिनट कर दिया, वह भी वन पीस फ्लो के साथ। और यह इतना हैरान करने वाला था, अविश्वसनीय था कि हम इतना बड़ा वर्क स्टेशन बनाकर उस पर 100 पार्ट्स बिछाकर 100 स्टिकर लगते थे और 100 नट लगते थे, फिर हम सौ नोब लगाते थे और हम लोग इस तरह बैचेस में काम कर करके हर जगह देर लगाते जा रहे थे। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, आप एक बार में केवल एक पीस ही बनाएंगे और इस तरह से जब आप एक बार में एक पीस बनाएंगे और जब वह बन जाएगा और अगर किसी वजह से कोई गलती है तो आपने सिर्फ एक ही प्रोडक्ट पर वह गलती की होगी और आप मुड़कर वापस जाकर उसे एक प्रोडक्ट को ठीक कर सकते हैं, फिर आप उस प्रक्रिया को भी ठीक कर सकते हैं जिससे वह डिफेक्ट बना। तो इस तरह से जब नेक्स्ट प्रोडक्ट बनेगा तो वह परफेक्ट होगा। इस तरह आप एक बार में एक प्रोडक्ट बनाकर क्वालिटी को अच्छे से मैनेज कर सकते हैं और यह मेरे लिए बिल्कुल एक नया तरीका था जो पहले मुझे कभी समझ में नहीं आया था। उसी वक्त मैं इतना कायल हो गया कि मैंने हवाई जहाज पकड़ा, जापान गया, मैंने टोयोटा की लेक्स कार बनाने वाली फैक्ट्री को विजिट किया, उनके टर वन टर टू सप्लायर को विजिट किया और मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा था जो मैं देख रहा था वह इतना बेहतरीन था। तो इस तरह से मेरी जिंदगी मेरी कंपनी के तीन साल में ही बदल गई। मैं अपने हर काम के बारे में अलग तरीके से सोचने लगा और मैंने ये ठान लिया मुझे काम नहीं आता, मुझे नहीं पता मैं क्या कर रहा था, मुझे नहीं ज्ञान है और मुझे बहुत कुछ सीखना है।
तो यह मेरे लीन सफ़र की शुरुआत थी। जैसा कि मैं इस वीडियो की शुरुआत में बोला कि हम केवल 15 मिनट के लिए बात करने वाले हैं इस विषय पर, तो लीन का मतलब है काम को रोकना, और मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं कि लीन में आप सबको, न केवल नेताओं को बल्कि प्रबंधकों को, वर्कर्स को, सबको यह अधिकार दे रहा है कि वह काम को रोक सकते हैं यदि वह किसी समस्या का सामना करे और पहले उसको ठीक करे। और यह सोचने का एक बिल्कुल अलग तरीका है। ये वह तरीका नहीं है जिस तरह अधिकतर बिजनेस लीडर्स सोचना चाहते हैं, क्योंकि उनका काम है कि ज़्यादा प्रोडक्ट बने, ज़्यादा सेल्स हो और ज़्यादा प्रॉफिट हो, ज़्यादा कैश फ्लो हो, और हम इन सारे मानकों का पीछा करने में इतने उलझे रहते हैं जो कि दरअसल संस्था को बर्बाद कर रहे हैं। मैंने नए मानक अपनाए और वह मानक थे लगातार सुधार, सभी की भागीदारी, क्वालिटी, एक वक्त में एक ही पीस बनाना। तो इस तरह से मेरे नए मानक पुराने मानकों के एकदम विपरीत थे और अचानक मेरी सोच कि मैं किस काम से कितने पैसे कमा रहा हूं या कौन सा काम मैं कितनी तेजी से कर रहा हूं। और यह भी एक तरह का विरोधाभास है जब सभी यह सोचते हैं कि लीन का मतलब है तेजी से काम करना, ज़्यादा एफिशिएंट होना। खैर, यह सच्चाई है कि अगर आप क्वालिटी बनाएं, अगर आप कम डिफेक्ट बनाएं, अगर आप काम को रोकें और समस्याओं का निवारण करें तो निस्संदेह आप पहले से तेज काम करने वाले हैं, आप ज़्यादा पैसे कमाने वाले हैं क्योंकि आप कम डिफेक्ट बना रहे हैं। और बहुत से लोग इस बात को नहीं समझ पाए कि जब आप किसी एक डिफेक्ट को बनाते हैं उसे ठीक करने में दस गुना ज़्यादा खर्च आता है जितना इसको पहली बार ठीक करने पर होता। हम इसकी तुलना इमरजेंसी में होने वाले इलाज से कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर आप बीमार हैं या फ्लू है और आपका इलाज एक इमरजेंसी रूम में किया जाए तो उसका बिल हजारों में आएगा, और अगर आप किसी साधारण डॉक्टर के पास जाकर इसका इलाज कराए तो उसका बिल सौ रुपये या दो सौ रुपये आएगा। और ऐसा ही कुछ होता है जब आप डिफेक्ट बनाते हैं। इसका मतलब आपका ध्यान क्वालिटी पर नहीं है और बेसिकली आपने एक ऐसी संस्था बना दी है जो हर वक्त इमरजेंसी रूम की तरह काम कर रही है। सब लोग भगदड़ में हैं, भाग दौड़ कर रहे हैं उन सारी समस्याओं का समाधान करने के लिए, और फिर आप कुछ ऐसे लीडर्स को हायर करते हैं जो कि मास्टर फायर फाइटर है, जो दिन भर इन समस्याओं का निवारण करते हैं। वही एक बड़े समस्या निवारक है, सुपरमैन की तरह भाग दौड़ करते हैं और सारे समस्याओं को सॉल्व करते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कोई भी यह नहीं सोच रहा है कैसा हो ही क्यों रहा है, और वह इसलिए नहीं सोच रहे हैं क्योंकि आपने उन्हें प्रॉब्लम सॉल्व करने का परमिशन ही नहीं दिया है। और ऐसा इसलिए भी हो सकता है कि आप उन्हें समझदार नहीं मानते। परंतु मैं आपको बताना चाहता हूं कि वे बहुत समझदार हैं। यदि आप उन्हें सिखाने और पढ़ाने पर वक्त लगाए तो आपकी संस्था भी एक विश्व स्तरीय समस्या सॉल्व करने वाली संस्था हो सकती है, जिसमें सभी लोग विश्व स्तरीय समस्या निवारक होंगे। और कुछ ऐसा ही मेरे साथ घटा। मैंने काम को रोका, अपने लोगों को पढ़ाना और सिखाना शुरू किया। हर सुबह हम लोग एक मॉर्निंग मीटिंग में आधा घंटा अपने लोगों को सिखाने और पढ़ाने पर लगाते हैं, और यह हम करीबन 20 साल से कर रहे हैं। और यह कुछ लोगों के लिए बहुत ही हैरान करने वाला विषय है।
बहुत से लोग ये बात कभी समझ ही नहीं पाएंगे कि हम हजारों लाखों रुपए रोजाना अपने लोगों को सिखाने पर खर्च कर रहे हैं अपनी रोजाना प्रोडक्शन शुरू करने से पहले ही। और हम दिन में करीब छह घंटे ही काम करते हैं, बाकी वक्त हम या तो तीन ऐसिंग कर रहे हैं, स्वीपिंग, सोर्टिंग एवं स्टैंडर्डाइज्ड। हमारे चारों तरफ हम सफाई कर रहे हैं, हर एक चीज़ को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, ये पक्का कर रहे हैं कि सब चीज़ परफेक्ट हो, काम करने के हालात बेहतरीन हो। तो इस तरह से हम रोजाना आधा घंटा मीटिंग करते हैं, फिर आधा घंटा मीटिंग के बाद आधा घंटा तीन एस करते हैं और फिर जब हम काम पर लगाते हैं तो हम छः घंटे में वह काम कर लेते हैं जो दूसरे लोग चालीस घंटे में करते हैं। हमारे लोग इतने ज़्यादा कामयाब हैं कि हम बहुत ही कम डिफेक्ट बनाते हैं क्योंकि हमने अपने लोगों को काम रोकने की ताकत दी है। पिछले ही दिनों कोई मेरे पास आया और उसने मुझे बताया कि वह एरोस्पेस उद्योग से संबंध रखते हैं। उन्होंने मेरे से पूछा कि आप अपने लोगों को सुधार करने के लिए कब वक्त देते हैं और कैसे आप उन्हें जब चाहे तब काम रोकने की शक्ति देते हैं। तो मैंने कहा दिन में किसी भी वक्त वह किसी भी प्रक्रिया पर काम कर रहे हो, अगर समस्या है तो काम रोके, मदद मांगे, जो भी सुधार करने में मदद कर सकता हो, और फिर उस सुधार पर काम करें, अपने सुपरवाइजर को साथ मिलाएं, एक टीम की तरह काम करें, सुधार को लागू करें और फिर वापस काम पर लग जाए। तो उनका ये सवाल कि हम काम कैसे करते हैं, उसके विपरीत मेरा उनसे ये सवाल है कि वह काम कैसे करते हैं, क्योंकि हम लोग तो छः घंटे में इतना काम कर लेते हैं जितना वह चालीस घंटे में करते हैं, और मैं ये दावा कर सकता हूं कि हमारी प्रोडक्टिविटी हर पैमाने पर उनसे बेहतर होगी, वह भी चार या पाँच गुना बेहतर किसी भी सामान्य कंपनी से और किसी भी सामान्य अच्छी कंपनी से। हम ये सब कैसे करते हैं? हम कम को सकते हैं। हम लोगों को अलाउ करते हैं कि वह रुके, जो चीज़ उन्हें परेशान कर रही है उसे ठीक करे, और हम ये सब रोजाना करते हैं, पूरा दिन करते हैं। तो इस तरह से हमने काम रोकने की ऐसी संस्कृति बनाई है कि हम जैसे ही समस्या को देखते हैं उसे ठीक करते हैं। तो हमारा पूरा ध्यान समस्याओं पर है और हम किसी भी समस्या को छुपाते नहीं हैं और ना ही हम अपनी समस्याओं को अपने सीनियर्स को देते हैं कि वह सॉल्व करे जिन्हें चार या पाँच महीने लग जाएंगे उसे सॉल्व करने में। उसकी बजाय हम उसी वक्त काम रोकते हैं, समस्या को ठीक करते हैं। और इस तरह से आप साफ साफ देख सकते हैं, जब आप टोयोटा जाएं या लेक्सस जाएं तो वह इतनी बेहतरीन विश्व स्तरीय कारें बन पा रहे हैं, दुनिया में सबसे बेहतरीन कारें बना रहे हैं। और आप देखेंगे कि उनके यहाँ पूरी प्रोडक्शन लाइन अचानक रुक जाती है। जब कोई रस्सी को खींचता है आप हैरान होंगे कि पूरी असेंबली लाइन रुक जाती है, सारे वर्कर्स का काम करना रुक जाता है, कोई भी काम नहीं कर रहा है, क्योंकि वह ये बात समझते हैं। इस तरह से क्वालिटी कम कीमत में बन जाती है। उनका पूरा ध्यान समस्याओं पर है, वह अपनी समस्याओं को छुपाते नहीं है। जैसा कि यह कहावत की समस्या का ना होना एक बहुत बड़ी समस्या है, तो अपनी समस्या को सामने लाइए और लिए हम मिलकर कंधे से कंधा मिलाकर काम करें। मैनेजर्स को हमेशा गैम्बा पर उपलब्ध होना चाहिए, वर्कर्स के बगल में उनकी मदद करते हुए कि वह हर काम को सुधारे, सबकी पूरी भागीदारी समस्याओं को ढूंढने में, ताकि वह उसे सुधार कर सके, क्वालिटी को सुधार सके, काम करने का माहौल सुधर सके, काम करने के तरीकों को सुधार सके। और अचानक आपके सभी वर्कर्स साथी खुशी यह सोचते हुए घर जाते हैं कि मैंने आज एक बेहतरीन काम किया और मैं इस जगह को प्यार करता हूँ जहाँ मैं काम करता हूँ, और यह वह इमोशनल एनर्जी है। और यह सिर्फ इसलिए है क्योंकि हमने लोगों को काम रोकने की शक्ति दी।
काम रोके और जो चीज़ परेशान कर रही है उसे ठीक करे, काम रोके और जो समस्या है उसे ढूंढे और ठीक करे, काम रोक समाधान ढूंढे, एक्सपेरिमेंट करे, काम रोके और सीखे क्या तरीका कम कर रहा है और क्या तरीका काम नहीं कर रहा है। और हम इस बात की परवाह नहीं करते कि वह कोई एक्सपेरिमेंट करे और फेल हो जाए। सच्चाई तो यह है कि FastCap में कम से कम पचास प्रतिशत लीन सुधार जो हम लोग इम्प्लीमेंट करते हैं फेल हो जाते हैं और इसकी हम बिल्कुल परवाह नहीं करते क्योंकि हम समझते हैं कि ऐसा करके कम से कम यही सीख रहे हैं कि क्या काम नहीं करता और इस तरह से वह आखिर में ढूंढ ही लेंगे कि क्या तरीका काम करता है। और हमने इस तरह से विश्व स्तरीय समस्या निवारक लोगों को जन्म दिया है, न कि केवल कुछ स्मार्ट लोग ही पूरी संस्था को चला रहे हैं। पिछले दिनों जापान में जब ये कंपनी जिसका नाम हाक्स है वह किशु जापान में है और मैं कंपनी के प्रेसिडेंट के साथ था जब हमने उनकी फैक्ट्री का दौरा किया और उन्होंने हमें दिखाया कि हर रोज पूरी कंपनी प्रेसिडेंट के साथ मिलकर फर्श साफ करती है, सफाई करती है, थरी ऐसिंग करती है, जो किसी भी दिन का पहला काम है जो वह करते हैं। वह खिड़कियों को साफ करते हैं, कंपनी की गाड़ियों को साफ करते हैं। वह बहुत ही अद्भुत काम करते हैं जो आपने कभी भी देखा होगा। और उसके बाद उनकी मॉर्निंग मीटिंग करते हैं और फिर वह प्रोडक्शन करते हैं। और फिर मैं मिस्टर मातबा से कहा, मैंने कहा सुनिए ये कितना अविश्वसनीय है, क्या होता है जब यहाँ पर फोरी से लोग आते हैं, निशान से लोग आते हैं या जनरल मोटर्स से लोग आते हैं, क्योंकि सब लोग यही आ रहे हैं फॉक्स कंपनी में। तो उन्होंने कहा पॉल सान, ये लोग जिन्होंने पीएचडी किया है ये स्मार्ट लोग हैं, उन्हें ये बात समझ ही नहीं आ सकती कि यह इतना साधारण भी हो सकता है। ये पढ़े लिखे लोग बड़ी बड़ी डिग्री, इसके साथ उनका मानना है कि उनका अस्तित्व इसलिए है क्योंकि चीजें कठिन है, जबकि सच्चाई यह है कि किसी भी एक विश्वस्तरीय संस्था को बनाना बहुत ही साधारण है, बहुत ही सिंपल कॉमन सेंस सिद्धांतों से ये किया जा सकता है। और इन साधारण सिद्धांतों के भरोसे आप बहुत ऊंचाई तक जा सकते हैं। बस अपने लोगों का विकास करें, अपने लोगों पर भरोसा करें, अपने लोगों को सिखाने और पढ़ाने पर भरोसा करें, अपने लोगों को काम रोकना, समस्याओं का समाधान करना, समस्याओं का सामना करना सिखाएं। और जब वह दिन भर यह काम करते हैं तो अचानक जादुई तरीके से वह सारी समस्याएं गायब हो जाती हैं जिनका सामना दुनिया की ज़्यादातर कंपनियां कर रही है। और मैं भी यह सब इसलिए कर पाया क्योंकि मैं काम को रोकने वाली संस्कृति के बारे में सीखा।
By paulakers.net, where you'll find all Paul's books and lean resources for free, including the new 2 Second Lean Play app, like Audible, but free. To listen to Lean is Lean on the 2 Second Lean Play app at paulakers.net.